Hello everyone, my name is Sudarshan Pandey and welcome back to my YouTube channel Tech Era. Guys, उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज का वीडियो हमारा ब्लॉगर पे होने वाला है और आज ब्लॉगर की हेल्प से हम एक tool website क्रिएट करने वाले हैं जिसका नाम है keyword जनरेटर। ये एक ऐसी साइट है जिससे कि हमारे कीवर्ड्स जनरेट होंगे। कीवर्ड्स मीन्स यूनिक नेम, एक नया नाम, ऐसा नाम जो कि पहले कभी जनरेट नहीं हुआ है, पहले कभी यूज़ नहीं हुआ है। सो, आज के टाइम पे ये साइट बहुत जल्दी ग्रो करेगी क्योंकि आजकल हर कोई जो है ऑनलाइन आना चाहता है, हर कोई अपना यूट्यूब चैनल खोलना चाहता है, हर कोई blog लिखना चाहता है। सो, उसको रैंक करने के लिए, ग्रो करने के लिए ज़रूरी है कि आपका जो नेम हो वो यूनिक हो, एक नया नाम हो जिससे कि बहुत जल्दी वो ग्रो करेगा। सो, ये साइट नए नए बड़े बढ़िया यूनिक नाम जनरेट करेगी। सो, अगर आपने इस साइट पे अच्छे से काम किया तो ये बहुत जल्दी ग्रो करेगी और आपकी इस पर अर्निंग भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। <clears throat> तो ये वेबसाइट कैसे बनानी है चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले उससे पहले मैं आपको ये साइट दिखाता हूँ कि ये साइट दिखती कैसे है और उस पर वर्क कैसे होता है। और एक बात और, जितने भी स्क्रिप्ट इसमें यूज़ हुई हैं वो सब मैंने अपनी वेबसाइट में डाल दी हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सो गाइस, ये वो टूल साइट जो आज हम बनाने वाले हैं। सबसे पहले आप देखिए इसका एड्रेस क्या लिखा हुआ है, keyword generator two dot blogspot dot com. अब ब्लॉगस्पॉट डॉट कॉम लगा, इसके मतलब ये साइट मैंने ब्लॉगर पे ही बनाई है। सो, सबसे पहले यहाँ पे एक हेडिंग लिखी हुई है free keyword generator, इसको आप चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जो भी आपका मन हो लिखने का वो आप चेंज कर दीजिएगा। सो, यहाँ पे सबसे पहले एक सर्च टैब है, सो, इस पर आपको अपना लिखना है keyword. तो keyword यहाँ पर लिख देता हूँ मैं टेक, ठीक है। और फिर आगे इस बॉक्स को आप टिक कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, ए से जेड तक के हर अल्फ़ाबेट से आपको इस वर्ड का keyword आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ पे गेट keyword लिखा है, वहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद आपकी लोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही ग्रीन पूरा एंड तक फिल हो जाएगा उसके बाद आपको सारे कीवर्ड्स मिल जाएंगे। सो गाइस देखिए हमको अब सारे कीवर्ड्स यहाँ मिल चुके हैं। नीचे देखिए, अब टेक वर्ड से ए, ए से कितने जो कीवर्ड्स है वो देखिए पहले, ऐसे ही बी से कितने हैं, ऐसे ही C D E till Z तक के हर करेक्टर से हमको keyword यहाँ पे मिल चुके हैं, इसलिए हमने उस बॉक्स पे टिक किया था। सो देखिए पूरा जेड तक हमें हर करेक्टर से keyword यहाँ पे मिल चुके हैं। अब आपके एड्स आप कहाँ लगाएंगे, यहाँ पे मैंने कॉपीराइट लिखा हुआ है, ये आपकी एड लगाने की स्पेस है। जैसे जो लोग बिगिनर्स हैं अभी जिनको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिला है, सो वो इस स्पेस पे अपना कुछ भी एक पैराग्राफ कंटेंट कुछ भी लिख लिख सकते हैं। अगर आपके पास एडसेंस अप्रूवल है सो आप यहाँ पे एड्स अपने लगा दीजिए। ये कैसे कस्टमाइज़ करना सब कुछ वो मैंने आगे वीडियो में बताया गया है। और एक बात और बता दूं मैं आपको कि ये साइट रिस्पॉन्सिव है, मीन्स ये साइट लैपटॉप पीसी पे भी अच्छे से वर्क करेगी और मोबाइल फ़ोन्स पे टैबलेट पे भी अच्छे से वर्क करेगी। ये मैं दिखाता हूँ। ये देखिए राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट्स पे मैंने क्लिक किया, एंड यहाँ पे लिखा मोर टूल्स, इस पर क्लिक किया एंड लास्ट में लिखा है डेवलपर्स टूल, इस पर मैंने क्लिक किया। सो, यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे होंगे अभी रिस्पॉन्सिव का आएगा। इसको पहले मैं रिफ्रेश करता हूँ, इसको मैं टॉगल किया, देखिए गाइस रिस्पॉन्सिव क्लिक किया। सो गाइस देखिए बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है, फ़ोन में कुछ इस तरीके से दिखाई देगी ये। और जैसे मैं इसका साइज बढ़ता जाऊँगा देखिए टैबलेट में कुछ इस तरीके से आ जाएगी और फुल साइज में कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। सो कंप्लीट रिस्पॉन्सिव है, हर प्लेटफॉर्म पे हर डिवाइस पे भी बहुत अच्छे से वर्क करेगी। सो, अब चलते हैं वीडियो के अंदर और देखते हैं ये साइट हमको कैसे बनाना है। सो गाइज मैं आ गया हूँ अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। सो, यहाँ से वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा, अगर आपने एक भी पार्ट स्किप किया सो आपकी वेबसाइट ठीक से सेटअप नहीं हो पाएगी और ठीक से वर्क नहीं कर पाएगी। सो, सबसे पहले मैं आता हूँ अपने ब्राउज़र पे और फिर सर्च करूँगा Blogger dot com. So Blogger dot com Google का एक टूल है, एक सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम ब्लॉग्स लिखते हैं। सो, यहाँ पे ब्लॉगर डॉट कॉम खुल गया है और यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहले क्रिएट your blog. सो उस पर मैं क्लिक करता हूँ। सो ब्लॉगर पे काम करने के लिए आपके पास एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए। सिर्फ यही एक रिक्वायरमेंट है कि आपके पास एक जीमेल अकाउंट हो। सो मैं फटाफट से अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूँ and clicking on next. So मैं ब्लॉगर डैशबोर्ड में आ गया हूँ। सो ये मेरे पहले के ब्लॉग्स हैं इसलिए ऐसा इंटरफेस आ रहा है। जब आप साइन इन होंगे सो आपकी डायरेक्टली ऐसी एक विंडो ओपन होकर आएगी जिस पे लिखा होगा choose your name for a blog. So यहाँ पे आप अपना टाइटल लिखिएगा। सो यहाँ पे मैं टाइटल लिखता हूँ keyword tool generator and click on next. So यहाँ से एड्रेस पूछ रहा है तो यहाँ पे एड्रेस देते हैं हम keyword जनरेटर का मैं लिखता हूँ कीवर्ड जेन। सो अवेलेबल है ये and click on save. Processing हो रही है एंड blog is created. और अब हम अपने जो है ब्लॉगर के डैशबोर्ड के अंदर आ गए हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको व्यू blog पे क्लिक करूँगा और blog को दिखाऊंगा कैसा अभी इनिशियली blog हमारा कैसा दिख रहा है। सो बॉटम पे कॉर्नर व्यू blog लिखा है, मैंने वहाँ पे क्लिक किया।
सो, अभी इनिशियली हमारा blog कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी हमने एक टाइटल लिया keyword टूल जनरेटर, वो टाइटल यहाँ पे आगे देखिए, और जो हमने एड्रेस लिया keyword gen dot blogspot dot com यहाँ पे आ गया है। सो, जब आपके वेबसाइट पे विजिटर्स आ जाए, ट्रैफिक आ जाए, उसके बाद आप एक डोमेन परचेज कर लीजिएगा, उसके बाद ये ब्लॉगस्पॉट डॉट कॉम आपका हट जाएगा। सो, उसको मैं यहाँ से भी काटता हूँ और आप जो ऑप्शन देख रहे हैं लेफ्ट कॉर्नर पे, सो इसमें थीम देख रहे होंगे लिखा हुआ एक जगह, सो उस थीम पे क्लिक करिए। फिर नीचे बहुत सारे आपको टेम्पलेट्स दिख रहे होंगे, सो इसमें से आप सिंपल blog एक नाम का टेम्पलेट है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, ये सिंपल blog को, एंड क्लिक कर दीजिए अप्लाई पे, गॉट it पे क्लिक करिए। So new theme applied successfully यहाँ पे आ गया है मैसेज। सो ऊपर टॉप पे चलिए अब। सो देखिए यहाँ पे हमारी थीम यहाँ पे लग चुकी है। अब यहाँ पर देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा है ड्रॉप डाउन एरो, सो उस पर क्लिक करिए और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन लिखा हुआ है switch to first generation classic theme, इस पर क्लिक करिए। और जो सेंटर वाला है ऑप्शन है स्विच विदाउट बैकअप, इस पर क्लिक करिए। ठीक है, देन अगेन ड्रॉप डाउन पे जाइए और सबसे लास्ट ऑप्शन है चेंज नेव बार। अगर ये ऑफ पे है तो उसको ऐसे रहने दीजिए, अगर इसमें कोई दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट हुआ हो सो उसको चेंज करके आप ऑफ कर दीजिएगा एंड क्लिक ऑन सेव। अगर ऑफ पे है तो उसको ऐसे रहने दीजिएगा। ठीक है, अब नया टैब खोलिए और डिस्क्रिप्शन पे आपको मेरी वेबसाइट का लिंक होगा, उस लिंक में क्लिक करेंगे तो आप मेरे वेबसाइट पे पहुंचेंगे, वहाँ पे उस वेबसाइट के सेटअप करने की सारी स्क्रिप्ट्स आपको अवेलेबल है। सो मैं अपने साइट पर जाता हूँ, मेरे साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो यहाँ पर लिखा है learn how to make keyword generator tool website in Blogger. So इस वाले आर्टिकल पे मैंने क्लिक किया। सो इस आर्टिकल पे मैंने सब कुछ लिखा हुआ है, पूरा शॉर्ट इंट्रो दिया है। उसके बाद मैंने स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको फॉलो करना है स्टेप्स, कैसे साइट सेटअप करनी है, वो मैंने यहाँ पे सब कुछ स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है, आप ये भी पढ़ सकते हैं। सो, आपका काम है कि आपको ये वाला कोड है वो कॉपी करना है पूरा। कोड थोड़ा बड़ा है तो कॉपी अच्छे से करिएगा, कोई चीज़ मिस ना हो जाए। सो कॉपी करिए इसे, कंट्रोल सी से कॉपी करा मैंने एंड वापस गया मैं यहाँ पे ब्लॉगर के डैशबोर्ड पे। अब यहाँ पे लिखा है एडिट एच टी एम एल, इस पर क्लिक करिए, कहीं पे भी क्लिक करिए और कंट्रोल ए प्रेस करिए तो इस एंटायर कोड आपका जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। देन क्लिक ऑन डिलीट, तो पूरा कोड जो आप जो पहले था यहाँ पे डिलीट कर दीजिए और जो आपने मेरी साइट से कॉपी किया है उसे यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए कंट्रोल we से। एंड यहाँ पे ऊपर कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पे click on save. So update successful यहाँ पे मैसेज आ गया, तो हमारी जो सेटअप बिल्कुल अच्छे से हो चुका है। सो, अब आपका काम है ये आप क्लिक करिए व्यू blog पे फिर से और देखिए आपकी साइट बिल्कुल सेटअप हो चुकी होगी।
So guys यहाँ पे हमारी साइट सेटअप हो चुकी है। अब जहाँ पे लिखा हुआ है place your ad code today, code to, so यहाँ पे आप गूगल एडसेंस का अपना ऐड लगा सकते हैं और आपकी अर्निंग वहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। सो अब इस साइट पे वर्क कैसे करना है पहले वो देखिए। अब यहाँ पे लिखा हुआ है keyword, यहाँ पे आप keyword लिखिए जो आपको एक वर्ड सर्च करना चाहते हैं वो लिखिए। मैं यहाँ लिखता हूँ टेक, टी ई सी एच, और यहाँ पे लिखा है include results for keyword A to Z, कि ए से जेड तक के हर अल्फ़ाबेट के नंबर्स इस keyword से मिलते जुलते आपको मिले। सो इस पर आप चेक कर दीजिए और गेट keyword पे क्लिक करिए। सो देखिए यहाँ पर लोडिंग स्टार्ट हो रही है, ग्रीन ये पूरा जैसे हो जाएगा, उसके बाद आपको सारे कीवर्ड्स आपको देख, दिखने लगेंगे। सो बस ये होने वाला, लोड होने वाला है। एंड गाइस देखिए नीचे देखेंगे टेक वर्ड के जितने भी कीवर्ड्स हैं वो यहाँ पे आपको शो हो रहे हैं, tech deck, tech wear. So A से कितने मिल रहे हैं, टेक आर्मर, आईफोन 12। फिर बी से कितने हैं टेक से रिलेटेड, देखिए टेक बैग, टेक बेल्ट। ऐसी सी से कितने कीवर्ड्स आ रहे हैं, डी से कितने आ रहे हैं, ई से कितने आ रहे हैं, एफ से कितने आ रहे हैं, टिल जेड तक के हर अल्फ़ाबेट से आपको टेक से keyword आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप अपने अकॉर्डिंग देखिए चूज़ कर लेंगे। सो ये साइड आप कोई भी यहाँ पर keyword टाइप करिए और इस वाले पे चेक जरूर करना है आपको पहले वाले बॉक्स पे, तभी आपको keyword अच्छे से मिलेंगे। सो यहाँ से इसको करता हूँ मैं रिफ्रेश पहले। सो अब मैं थोड़ा बताता हूँ कि आपको थोड़ा कस्टमाइज़ कैसे करना है इसको। अगर आपको थोड़ी कोडिंग आती है, अगर आपको H T M L C S S आता है तो आप बहुत ईजीली ये जो बैकग्राउंड पिंक कलर है बहुत आसानी से चेंज कर सकते हैं। और अगर आपके पास अभी एडसेंस का अप्रूवल नहीं है, अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं ब्लॉगर के अंदर, सो काम करिए, आपको पहले इसे कॉपी कर लीजिए। आप ये जो कोड लिखा हुआ है place your ad code to, इसे कॉपी करिए कंट्रोल सी, और वापस चलिए हमारे ब्लॉगर के डैशबोर्ड पे, थीम्स पे क्लिक करिए, एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करिए, कहीं भी क्लिक करके आप कंट्रोल एफ प्रेस करिए तो एक सर्च टैब खुल जाएगा। वहाँ पे जो आपने कॉपी किया था वो वो यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए कंट्रोल we के नाम वी से, एंड एंटर क्लिक करिए। सो ये हाईलाइट हो गया, देखिए यहाँ पे कॉर्नर पे place your ad code to. So इसको यहाँ से हटा के आप कुछ भी लिख सकते हैं, अपना कॉपीराइट कंटेंट चलिए लिख देते हैं अभी हम, copyright 2020 all right reserved made by Tech Era.
YouTube channel. ठीक है, मैंने यहाँ पे ये लिख दिया है और मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ उसे, फिर देखिए क्या होगा। सो सेव हो गया। सो यहाँ से मैं साइट को करता हूँ रिफ्रेश। सो देखिए हमारा कॉपीराइट कंटेंट यहाँ पे आ चुका है। सो गाइज आप देख रहे होंगे कि ये थोड़ा राइट हैंड साइड पे हो गया है, बीच में मिडिल में नहीं है, सेंटर पे नहीं है। सो इसको सेंटर पे कैसे लेके आए अब? सो वापस चलते हैं ब्लॉगर डैशबोर्ड पे। यहाँ पे जहाँ पे आपने कॉपीराइट कंटेंट लिखा है उससे पहले आपको एक स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी, वो मैं लिख के दिखा रहा हूँ। एक एंड का साइन बनाइएगा, N B S P and semicolon लगाइएगा। ये क्या होता है कि एक स्पेस की जो है स्पेसिंग दे देता है यहाँ पे। सो इस स्टेटमेंट को आप तीन चार बार कॉपी करिए और यहीं पे पेस्ट करिए and click on then save. अब यहाँ पे इसको करिए रिफ्रेश। सो आप देखेंगे कि सेंटर पे ही हमारा आ चुका है। सो इसी तरीके से आप जो ऊपर हेडिंग लिखी हुई है free keyword generator, इसको भी चेंज कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे चेंज करेंगे। आप इसे कॉपी करिए, कंट्रोल सी से वापस जाइए और यहाँ पे कहीं भी क्लिक करके कंट्रोल एफ प्रेस करिए और जो वहाँ से आपने कॉपी किया है वो यहाँ पे सर्च टैब खुला है, इसमें पेस्ट कर दीजिए and click on enter. So देखिए free keyword generator यहाँ पे जो है हाईलाइट हो गया है। अब इसको आप यहाँ से हटा के अपने मनपसंद हेडिंग जो आप लिखना चाहते हैं वो यहीं लिख दीजिए, keyword generator by tech era. देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया एंड क्लिक ऑन सेव। अब मैं जाता हूँ यहाँ पे और साइट को करता हूँ रिफ्रेश। सो देखिए हेडिंग हमारी चेंज हो गई है। इसी तरीके से यहाँ पे पैराग्राफ लिखा हुआ है, using this amazing free keywords finder tool you can find unlimited keywords opportunities. इसको भी आप चेंज कर दीजिए, इसको कॉपी करिए और सर्च टैब खोलिए और वहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा, उसके बाद चेंज कर दीजिए। सो अगर आपके पास एडसेंस का अप्रूवल है, सो इस, इसकी जगह आप जो मैंने कॉपीराइट लिखा है इसकी जगह आप अपना एडसेंस का कोड लगाइएगा। अगर आप बिगनर हैं, फ्रेशर हैं, आपके पास कोई एडसेंस अप्रूवल नहीं है तो यहाँ पे आप कंटेंट अपना लिख दीजिए। सो इस तरीके से आपकी साइट यहाँ पे प्रोफेशनल लगेगी और डेवलप भी हो जाएगी और ट्रैफिक आने लगे तो उसके बाद आप एक डोमेन परचेज कर लीजिएगा। उसके बाद आपका ये ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम हट जाएगा और जो डोमेन आप लेंगे वो आ जाएगा। सो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं बिग बिगनर हूँ, सो प्लीज़ सपोर्ट करिए tech era को। Thank you so much.